यह देखो भाई यहां पर कोई शोप है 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 हेलमेट बगरागी यहां पर लेस्टू बगरागी है है फोट बोक्स पड़े हैं जिंगापूर वाले अंदर ही अंदर क्या ही मतलब बड़िया मोल टाइब तो भी कैलरी जमारी बड़े राम से बर्न हो जाएंगी उससे और बकी है कि यहां पर में जो लोग इंडिया से आके सिंगापूर में काम करने सकते हैं इनके लिए भी में वर्कपर में टाइब कुछ दूगाड करा सकता हूं वह देखो सिंगापूर का फ्लायर दिख रहे हैं शिंगापूर लोकल यह ओके यह यह नाइस तुमित यू हेलो गाइस स्वागता जी आपका हमारे एक और नए व्लोग में वाई फाइनली सिंगापूर पहुंच चुके हैं जी और अब जागे मेरी थकावट वागेरा ना सारी दूर हुई है होटल में उन्होंने चलो मुझे अर्ली चेकिन दे दिया था ग्यारा बारामजी के असपास उसके बाद भाई ऐसी खतरनाग वाली नहीं दाई ना मैं तो बस सो गया कुछ नहीं पता चला ना मुआ धोया ना कुछ अब उठा था उठके पहले वो इंडिया से लाए गूम के आते हैं एक्स्प्लोर करके आते हैं सो आज के लोग मज़ा आएगा आपको यह व्लोग वैसे रेंडम रहेगा नहीं में मरीना पे सेट जा रहा हूं और भाई में जारे देखो यार क्या ही जबर्दस्त है सफाई देखो कितनी ज्यादा है यहां सिंगापूर में सिंगापूर में काफी बढ़ी समान मिल जाता है सिंगपूर में आगके बिल्कुल इयरूापी ए बिल्क्ली यूरॉपीन स्टाइल में बड़ी हैं थोड़ी है यहां यह लह लगी है यहां के जलान Бेसर मेट्रो स्टेशन से मुझे मेट्रो लेनी है डाउन टाउन के लिए वहां पर याजी मरीना बे मेरीलियन सब कुछ है वहां पर है यहां भी मसाज होती है कि अब है दो गवां से बाइब बातचीत होगी वहां पर सिंगापूर का भी कितने सिंगापूर वाले अंदर ही अंदर क्या बढ़िया मोल टाइप में बना रख देखा भी इतनी साफ़ाई यह देखो एक लिएमक्स कर सकते से मामले में दस में दस नंबर देना जाऊंगा व सबसे बेस्ट लगा मुझे मेरा बस में चलेगा तो अभी तक भी मेरा वो बैलन्स है जो पड़ा हुआ है क्योंकि मैं एरपोर्ट से आने के अगर मैं टेक्सी से आता तो 16-17 डॉलर दिखा रहा था और वह पर फिट तो है नहीं थे कि यहां पर लगा लो 17 डॉलर का भी लगा लो अभी साफ तो मोटा मोटा हजार पैसे उपर ही हो गया लो जी अभी हम पहुंच गये जी डाउन टाउन मेटर स्टेशन पर और वही कोई ज्यादा टाइम नहीं लगा दस से पंदरा मिनट लगे है जी यहां का मोल अगर आप डाउन टाउन मेटर स्टेशन से आ रहे हो सिद्धा बाहर निकलते ही मोल आ जाता है मैल बड़ी जाद आ रही है वही थाई फूड वाली स्मेल आ रही है यहां पर उसी टाइप कर चलता है और यहां पर चैन्नही के बंदे इतने रहते हैं ना बहुत को हर दूसरा तीसरा बंदा चैन्नही का दिख रहा था वहाँ पर चाहां पर मेरा होस्टल है केट्व होस्टल भाई एक तो आज गा व्लोग कोई खास डिसाइड नहीं था कि कि दर को जाना है तो मैं आज जल यार शाम का टाइम है वैसे वोट्स्टल में बैठे बैठे मैं क्या ही करता तो मैं यह सुस्ति पाई रखो हूं कोई फायदा नहीं है तो यह दिखा रहा है रास्ता कुछ जहां से पैदल जाना है कितना 800 मिटर जाना है भी हमने यह से शुकर है चल गया इस पचीस दिन के जितने भी ट्रिप पे आया हो ना सो इसमें जितना भी चलना पड़ेगा मुझे तो बोडी विल्कुल एक तम फिट हो जाएगी फाल्तु का फैट कम हो जेगा कुछ खा भी नहीं है तो भी कैलरी बड़े राम से बर्न हो जाएगी उससे और बग्की है कि यहां पर मैंने ऐसे असे लोग दिखें जो 80-80 साल के लोग मेटरों में ट्रैवल कर रहे हैं ऐसी लंबा जीते वह लाइफ ही ऐसी है हमारी इंडिया वे तो भाई गाड़ी उठाई निकल पर अब बहुत पैदल चलना बड़ता है यह विएक मैंदल प्लस पॉइंट ही है पेदल चल चुका हूँ ठाम यां काश्पेशन इतना को बड़ा है तिक मया ठाल है करे क्ल DF के छोड़े हैं चैना के लोग दिख हैं फिलिपीनस पी इंडीयन दिख हैं इचे नहीं और हर्ता से रहती है बद सट आए स्टाइंगा मैं काम से लेटेट भी बहुत बड़िया चीज बताऊंगा आने वाले कुछ फोलो करते हैं ना जो लोग इंडिया से आके सिंगापुर में काम करना जाकते हैं इनके लिए वरकपर में टाइप कुछ जुगाड करा सकता हूं तो अगर आप बता देना कि ऐसा अगर कोई इंट्रस्टेड हो तो मुझे मेल कर सकता है यह लोग जी निकल गए है बाही बाहर ओए होए असली सिंगापुर की वाइप तो अब आई है यह देखो जी ओए नजारे यह उटल तो खतम ही नहीं हो रहा कितनी हाइट पे यार ओए आज वो दिना आई कि आप पूंच गया है और यह देखो जिदर चल रहा है जी यूगा और वाइवाँ सेड़ के लोग नहीं जातर देखा है फिटनेस को लेकर बड़े जादा सीरियूस रहते हैं अभी मैंना देखो है थोड़ा अपने काम में सेना बजट और सेविंग्स कर करके मैं तीन कंट्रिया प्लान की है मैंने तो अगर आप सब स्पोर्ट दिखाओगे न बड़िया से यूट्यूब पर हमारा बड़िया है चैनल चल गया भाई फिर तो इन वोटल्स में आकर रुकेंगे स्वाद ही आजेगा लो जी गाइज फाइनली पहुंचे है जी मारिना बे एरिया में और भाई क्या ही ब्यूटी है यहां की विल्डिंगी विल्डिंग दिख रही है चारो तरफ अभी जिस जगह के अमने जाना है उसका रास्ता है इधर से मैरीलियन की तरफ ओए होए गाड़ी है देखो ज़ क्या ही गजब लग रही है इस चीज को देखने के लिए हम यहां पर आया है ना यह देखो जी होए गजब यह जी सिंगापूर रीवर वह कहे स्क्रीन शोट लगा दूँगा मैं पढ़ ले ना इसको और देख लेना कितनी एडवास है और वह सिंगापूर का फ्लायर दिख कर लेंगे लोकेशन तो यह रात को भूमने वाली है लाइटिंग में जादा बड़ी अलगती है दिन में इतना कुछ ना लगे बट जो लाइटिंग में यहां का सबसे पोश हिलाका है सबसे महंगा हिलाका मारी ना वे तो काफी अच्छा है और भूमने के लिए भी बड़ अब किसी को बोलो एक तो फोट में वो जैसी तरही खीच देता है पर मजा सानी आ रहा रहा यहां पर कल एक बंदा टकाना पड़ेगा कोई यहां पर कोई टका लेंगे चिन्नी मिनी सा जो मारे साथ घूमे और फोट में खीचे हमारी और यही पर लेकर आऊंगा यहां यह फोटो में वगरा खिचवा ली है और कल मैं सुथ रहा हूं यही पर वोक करने आएंगे जैसे नॉर्मल लोग यहां पर वोक कर रहे हैं और यह रीवर क्रूज चल रही है यह बता नहीं कहा पर जाती है और वो समने मोल है सारा वह बड़ा सा टैक लगा हुए वहां पर यह सब्सक्राइब कर रहे हैं यह रोज आट से नो बजी तक होता है कि किसी ने जे वो क्रूज घूमरी है वहां पर देखो इनिमें अगर बैठके चक्कर शुकर लगाना हो तो यहां पर आजो रिवर क्रूज वाटर भी यहां वे टिकट का प्राइस बूशते हैं सू कितना है प्राइस सब्सक्राइस कि का आऀसेया वे तक ही कि ऊसक्राइस किये वहां जारे में बलाइस चाहिए और मुश्पर की हां और मारेन अजन आस्यूच अर्श अनिवा कि सब्सक्राइब कह 비ない शिर बढ़िया चीज आई हुई लो जी गाइज फाइनली जिसको इतनी देर से ढूंड रहे थे पहुंची गया हुआ तक यह देखते हो जो जिए अभी हम यूट्यूब पर देखते थे भाई वाज सामने से देखके ना बड़ा ही जाद अच्छा फील हो रहा है बाई बकी सब त ही जबर्दस फोटोस आ सकती है जो अब मेरी नवे होटल देख रहे हो ना इसके अंदर वाई 2561 कमरे हैं और यह सिंगाबूर का लार्जस होटल है और एशिया का सिक्स्त नंबर पे होटल आता है मेरी नवे सबसे बड़ा और वर्ल्ड में 34 नंबर पे आता है मैं एक पर ट अब आज टाइम इतना हो गया यहीं घुम्ते-घुम्ते दिल नहीं कर रहा है यहां से जानेगा तोस में कल यह अपर सो ट्राइब करेंगे एक वर कल श्राम को यह वोक के लिए आएंगे यहां के जो आई एम मोल की बात कर रहा है और 70-80% डिसकाउंट रहता है महां पर यहां का सीन बढ़िया लोग आम से बैठके रीवर साइड पर राम से ट्रिंक वगरा कर रहे हैं अबनाए उसमें पकेट सी में समान ला रहे हैं खाने पर रहे हैं बढ़िया नगी लाइफ है यहां की यह था जी मरीना बे का व्लोग और आई होब आपको यह वला व्लोग पसंद आया होगा वैसे तो मैंने मलब ना स्पैसिफिक रीजन से नहीं मैं यहां पर सब्सक्राइब करते हैं और जो लोग पहले आ रखे हैं उनको तो पता ही होगा कितनी सुन्दर जगा है बढ़िया था व्लोग अब इससे अगला व्लोग जो आने वाला है वह आएगा उनिवर्सल स्टूडियो का वह भी पक्का देखना आपको टाइम पता ही एक दिन लॉइशो मिलते हैं जल्दी एकली वीडियो के साथ तो लें टेक्यर बाभाए